मुल्तानी मिट्टी और ताज़े एलोवेरा की बहुत बढ़िया टिप्स लेकर के आई हूँ फ्रेंड्स। इससे आप अपना हेल्थ, टाइम और पैसा तीनों बचा सकते हैं। बहुत बढ़िया घरेलू नुस्खा है। तो सबसे पहले पिछले वीडियो का जो थैंक जाता है वो सुनील जी को जोधपुर से, माला जी को साउथ अफ्रीका से, जूली जी को यूएसए से और शोभा जी को कोटा से। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। और भी व्यूवर्स कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा ताकि पर्सनली मैं आपको थैंक्स कह सकूँ। तो इस टिप्स को पूरा करने के लिए आपको मुल्तानी मिट्टी का पाउडर ले लेना है। अगर टुकड़े हो तो तोड़ करके मिक्सी में ग्राइंड करके उसका पाउडर बना लें। दो तीन चम्मच पाउडर ले लेना है। अब ले लेना है ताज़ी एलोवेरा की पत्ती। अगर ये नहीं होता है तो आप रेडीमेड वाला भी एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर फ्रेश मिल जाए तो उसी को यूज़ कीजिएगा। तो इसके किनारे वाले कांटे को काट के निकाल देना और इसके अंदर का जो फ्रेश जेल है उसको निकाल देना है। और हाँ दोस्तों, जिनको नहीं पता है उनको बता रही हूँ कि जब भी आप एलोवेरा यूज़ करें तो एलोवेरा की पत्ती को आप प्लांट से जब तोड़ते हैं उसको एक घंटे ऐसे ही रहने दें, तो उसमें से पीला पीला सा लिक्विड निकल जाता है, उसको हटा देना है। उसके बाद पत्ती का यूज़ करना है तो ईचिंग वगैरह का जो भी प्रॉब्लम है वो बिल्कुल भी नहीं होगा। तो यहाँ देख रहे हैं ना, अंदर से पत्ती को काट दिया है और बहुत ही आसानी से जेल निकल जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो आपको चार पाँच चम्मच जेल इकट्ठा कर लेना है। अगर ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा और भी एलोवेरा की पत्ती को काट के जेल निकाला जा सकता है। तो फ्रेंड्स, इन सबको निकालने के बाद मिक्सी के जार में डाल देना और अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। और ये लीजिए फ्रेंड्स, एकदम अच्छे से इसको पीस लिया है। अब इसको साइड में रखते हैं। अब जो मुल्तानी मिट्टी हमने दो तीन चम्मच लिया है उसमें दो चम्मच चावल का आटा डाल देना है। ये बहुत ही बढ़िया होता है। अगर नहीं हो तो बेसन भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी हल्दी पाउडर को भी डाल देना है। अगर वाइल्ड टर्मरिक, जिसको कसूरी हल्दी बोलते हैं, वो अगर हो तो और भी ज़्यादा अच्छा है। अब एलोवेरा वाला लिक्विड जो पीस के रखा है जेल डाल देना है और मिक्स कर लेना है इसको। अब इसमें एक चम्मच हनी और साथ ही साथ थोड़ा सा गुलाब जल डाल देना है। इन सब के अपने अपने बहुत सारे फ़ायदे हैं फ्रेंड्स, तो सारी चीज़ों को ज़रूर डालें। डाल करके मिला लेना है। अगर मिक्सचर काफ़ी गाढ़ा हो तो थोड़ा सा एलोवेरा का जेल पीस करके और भी डाल दें और मिक्स कर लेना एकदम अच्छे से। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया पैक बन के तैयार हो गया है। अब इसको हाथों से भी लगाया जा सकता है या ब्रश से भी लगा सकते हैं, नहीं तो एलोवेरा की जो पत्ती अभी जेल निकाल के रखा है उस पर भी रख करके चेहरे पे हल्के से मसाज किया जा सकता है। फ्रेंड्स, बहुत फ़ायदेमंद है ये पैक, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर पत्ती के साथ नहीं जम रहा है, नहीं अच्छे से फैल रहा है तो कोई बात नहीं, एलोवेरा की पत्ती को संभाल के रख दिए, उसका बाद में बहुत ज़्यादा यूज़ है। तो फ्रेंड्स, हाथों से ही फैला लीजिए, अच्छे से फैलाना है, मतलब बहुत मोटा लेयर भी नहीं रखना, बहुत पतला भी नहीं रखना है। और चेहरे के साथ साथ इसको गले पे, हाथ पैर पे, केहनी पे, साथ ही साथ घुटनों पे भी लगा लेना है। जहाँ जहाँ काला पार्ट है, डेड स्किन है, हर जगह इसको लगाइए। इसमें जो चावल का आटा डाला है फ्रेंड्स, वो बहुत ही बढ़िया स्क्रब का काम करता है, डेड स्किन को निकालता है। जो एलोवेरा है, पता ही है, वो दाग धब्बे पिगमेंटेशन को हटाने के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। मुल्तानी मिट्टी, शहद ओपन पोर्स को कम करते हैं, चेहरे में निखार लाते हैं, चमक आती है।
तो अच्छे से लगाने के बाद आठ दस मिनट रहने देना है इसको, थोड़ा सा सूख जाइए, पूरा नहीं सुखाना है, हल्का गीला होना चाहिए। उसके बाद वही एलोवेरा वाली पत्ती ले लें और हल्के हाथों से मसाज कर लेना है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, चेहरे पे, गले, हाथ पैर पे इतना बढ़िया निखार आ जाता है, इतनी चमक आ जाती है और मुलायम इतना अच्छा हो जाता है कि आपको कभी भी पार्लर जाके facial कराना, पेडिक्योर, मैनिक्योर कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। तो ज़रूर ट्राई करके देखिए दोस्तों। और इसको लिप्स पे भी लगाइए। लिप्स अगर डार्क हो गया हो डेड स्किन की वजह से तो लिप्स का भी कालापन धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है। और इसके बाद साफ पानी से धो लेना है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये जो black heads, white heads, open pores, इन सब की जो समस्याएं हैं, दाग धब्बे धीरे धीरे सब खत्म हो जाएंगे। और रोज़ अगर पॉसिबल नहीं हो बनाना तो इसको स्टोर करने का तरीका बताती हूँ। एक बार बना के आप एक महीने आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो जो मिक्सचर बच गया है उसको बर्फ़ जमाने वाली ट्रे ले लें, उसमें डाल देना है। मैं हमेशा इसी तरह से स्टोर करती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि रोज़ रोज़ पॉसिबल नहीं होता इतना ताम झाम करना। तो आप भी इसी तरह से एक बार बना करके ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी रेमेडी। तो ट्रे में डाल देना है, थोड़ा सा टैप कर देना है ताकि एक बराबर फैल जाए। अब इसको बंद करके फ्रीज़र में सात आठ घंटे रख दीजिए, अच्छे से इसके क्यूब सेट हो जाएंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, एकदम अच्छे से सेट हो गया है। अब इसको डिमोल्ड करना बहुत ईजी है, बस इसको पलट करके हल्का सा पुश कर देना, एकदम आसानी से निकल जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छे से निकल रहा है। तो इन सारे क्यूब्स को किसी भी जिप लॉक बैग में भर के फ्रीज़र में किसी कोने में रख दीजिए। जब ज़रूरत हो निकाला, फटाफट यूज़ कर लिया। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने बढ़िया क्यूब बन के रेडी हुए हैं। अब इसको यूज़ करके भी आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, तो आप डायरेक्ट इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं या थोड़ी देर निकाल करके पाँच दस मिनट छोड़ देंगे तो मेल्ट हो जाएगा, वैसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे भी पसंद हो ज़रूर करके देखिए फ्रेंड्स। जैसा कि पहले बोला है कि चेहरे के साथ साथ गर्दन, हाथ, पैर, घुटना, केहूनी हर जगह आप लगा सकते हैं इसको। और हर तरह की स्किन वाले भी लगा सकते हैं, मतलब जिसका स्किन ड्राई हो या ऑयली हो, दोनों ही लगा सकते हैं इसको। और हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार इसको ज़रूर लगाएं, तभी परफेक्ट रिजल्ट मिलेगा। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इसके रिजल्ट को देख करके आप बहुत खुश हो जाएंगे। दाग धब्बे, पिगमेंटेशन, डेड स्किन सब निकल जाता है इससे। ज़रूर ट्राई कीजिए दोस्तों।